आज हम बनाएँगे बिल्कुल बाज़ार जैसे सिल्की और स्मूथ Icecream, बिल्कुल सॉफ्ट वाली Icecream. इसको बनाना बहुत आसान है। आज हम Icecream का एक ऐसा पाउडर बनाएँगे जिससे बिल्कुल पाँच मिनट में ही Icecream बन जाती है। इस पाउडर से किसी भी दूध से आप बिल्कुल सॉफ्ट Icecream बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो एक मिक्सी के जार में डालेंगे आधा कटोरी चीनी। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और उसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से दूध बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाता है, इसको बहुत देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं होती। और आप कोई भी दूध लेंगे उससे बिल्कुल सॉफ्ट Icecream जमेगी। इसमें हम डालेंगे दो चार ड्रॉप्स वनीला एसेंस। आप इसमें कोई भी एसेंस डाल सकते हैं या फिर चॉकलेट भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा येलो फूड कलर और इसको एक बार अच्छे से मिक्सी में चला लेंगे तो हमारा Icecream पाउडर बिल्कुल तैयार है। ये पाउडर आप एक दो महीने स्टोर करके रख सकते हो और जब भी चाहे फटाफट Icecream बना सकते हैं। तो अब हम इसकी Icecream बनाते हैं। हमारा Icecream पाउडर बिल्कुल तैयार है। आप पूरा एक डब्बा भर के इसको रख सकते हैं। आधा कटोरी से पूरा आधा लीटर Icecream बन जाती है। तो अब हम लेंगे आधा लीटर दूध। ये बिल्कुल ठंडा दूध है। इसमें जो हमने Icecream पाउडर डाला था वो मिक्स कर देंगे। ठंडे दूध में ही ये पाउडर मिक्स करना है। अगर आप गर्म दूध में डालेंगे तो इसमें थोड़ी गुठलियाँ पड़ जाएगी। तो पूरा आधा कटोरी हमें इसमें पाउडर मिक्स करना है और कुछ नहीं डालना इसमें ना चीनी डालनी है ना कुछ, बस इसको डाल के एक बार अच्छे से मिक्स कर देना है। जैसे ही पाउडर दूध में अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम इसको गैस पे चढ़ा देंगे और इसको पाँच मिनट तक हम पकाएँगे जब तक इसमें एक बार उबाल नहीं आ जाता। हमें Icecream मिक्स को लगातार चलाते रहना है क्योंकि हमने इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है और वो नीचे चढ़ जाता है कढ़ाई पे, इसलिए इसको हाई फ्लेम पे लगातार चलाते रहेंगे पाँच मिनट तक। तो इसको पाँच मिनट हो गए हैं, इसमें एक उबाल आ गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। ये जैसे ही उबलना स्टार्ट होगा ये अपने आप गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए इसको ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पाँच मिनट। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है, इसलिए हमें इसको थोड़ा सा ठंडा करना है जब तक ये रूम टेम्परेचर पर नहीं आ जाता। जैसे ही एक बार रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा, हमें इसको लगभग दो घंटे के लिए फ्रिज में रखना है। फ्रीज़र में नहीं रखना है अब इसको, अभी सिर्फ इसको दो से तीन घंटे के लिए हमें फ्रिज में रखना है। तो मैंने इसको लगभग दो से तीन घंटे फ्रिज में रखा था। ये फ्रिज में पड़ा पड़ा बहुत अच्छे से गाढ़ा हो गया है। अब हम इसको जमाएंगे, लेकिन उससे पहले हम इसको एक बार अच्छे से फेंटेंगे मिक्सी में, तभी वो बिल्कुल स्मूथ Icecream बनेगी। तो हम सारे Icecream मिक्स को एक मिक्सी के जार में डाल देंगे और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप दूध की मलाई। मलाई की जगह आप क्रीम डाल सकते हैं या फिर मलाई से भी बिल्कुल स्मूथ Icecream बन जाएगी। मलाई डालने के बाद हम इसको एक से दो मिनट मिक्सी में अच्छे से चला लेंगे।
तो अब हमारा Icecream मिक्स बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको फ्रीज़र में फ्रीज़ करेंगे। तो उसके लिए हमें एक बिल्कुल एयर टाइट डब्बा लेना है जिसमें बिल्कुल भी हवा नहीं जा सके और जिसका एक ढक्कन हो। उसमें हम हमारे Icecream मिक्स को डाल देंगे और उसके बाद एक प्लास्टिक शीट लेके हम इसके ऊपर अच्छे से कवर करेंगे और इसकी जो लिड है वो लगा देंगे। इसको हमें लगभग पूरी रात या सात से आठ घंटे तक फ्रीज़र में फ्रीज़ करना है। तो Icecream को पूरी रात मैंने फ्रीज़र में रखा था। अब हम इसको निकालेंगे। इसमें बहुत छोटे छोटे एयर बबल्स है क्योंकि हमने इसको मिक्सी में एक बार चलाया था, इसलिए इसमें जो एयर है वो अच्छे से अंदर आ गई थी और अब ये बहुत ही स्मूथ और सॉफ्ट Icecream बनी है। मैं आपको चम्मच से निकाल के दिखाता हूँ। ये पूरी रात फ्रीज़र में थी लेकिन तब भी ये इतनी सॉफ्ट है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बार इस Icecream मिक्स से ये Icecream ज़रूर बना के ट्राई करें। बिल्कुल बाज़ार जैसी सॉफ्ट और स्मूथ Icecream बनेगी।